क्या आपको वो दौर याद है? जब एक भारी सी आवाज आपके कानों में गुंचती थी, ये आकाश वानी हैं। और उस आवाज को सुनते ही आपके कान लग जाते थे उस ओर जहां से वो आवाज आ रही होती थी। या फिर आपके कानों में रस घोलती मकमली सी मदभरी आवाज जो ये कहती थी। आईए अब सुनते हैं किशोर कुमार के आवाज में ये गीत। यदि ऐसा आपने नहीं सुना है तो यकीन मानिये आपने एक उमदा चीज मिस कर दी है। या आप उस दौर से कट गए हैं जिस दौर में ये आवाजें हर घर में गली महलों की पान की दुकानों में और चौराहों पर गुंजा करती थी। आप समझ गए हैं हम बात कर रहे हैं रेडियो की। रेडियो का दौर वो खुबसूरत दौर था जिसमें लोग अंदाजे बयां से हालात और महाल का एहसास कर लेते थे। ये वो दौर था जब कलाकारों के लिए मंच, किसानों और छात्रों के लिए धेर सारी जानकारियां, युवाओं और बुजर्गों के लिए उनके एहसास को टटोलते, प्यार और दर्द भरे नगमों के लिए यही एक मात्र साधन था। अब बात पुराने जमाने के तराने सुनाने वाले साधन की हो रही है, तो हमें रेडियो के बारे में जानने के लिए किसी ऐसे शक्स की ज़रूरत थी, जो आज भी रेडियो को भुला ना पाया हूँ। बड़ी मशक्कत के बाद हमें दो रेडियो लवर्स मिल ही गए। एक जमाना था जब कोई भी काम की बात आई है सामने, सरकार की तरब से, समाजिक संस्ताओं के तरब से, योधा तक रेडियो पर प्रोग्राम हो जाए, तो ये लोगों तक पहुंच जाएगा। और जो ये उस साइम सोया भी इनकी खेती और ये सब बढ़ी थी, इसमें रेडियो का बहुत योगदान था। और किसानों की खेती करने का तरीका बदला उसमें रेडियो बहुत बड़ा योगदान था। ये प्रोग्राम सब होते थे और एट्स वगएरा जो भी ऐसे जागरूता कारिक्रम चलते थे इन पर रेडियो पर लगा था। चुकि उस जमाने में दूरदर्शन की पहुँच बहुत कम थी। रेडियो गाउं गाउं जाता था। इसके ज़रे सरकार की उजनाएं, प्रोग्राम सी ये सब पहुचाए जाते थे। और पहुचते थे बड़े पावरफुल तरीके से। फिर दमाना आ गया होर्डिंग्स का। अब इन पढ़े लिखे आजमी कहा होर्डिंग पढ़ लेगी है। वो रेडियो सुनते थे उनकी जबान पर जो बोली है उनको समझ जाते थे। बढ़िया। जोलाई 1923 में जब भारत पर ब्रिटिश राज था। उसी समय भारत में रेडियो प्रसारण की बात इंडियन ब्राडकास्टिंग कमपनी के नाम से शुरू हुई। दिनांक थी 23 जोलाई 1927। अगस्त 1927 को कलकत्ता से भी रेडियो का प्रसारण शुरू हुआ। आठ जून 1936 को रेडियो को एक नया नाम मिला यानि आल इंडिया रेडियो जिसे आज हम आकाश्वानी के नाम से जानते हैं। हम लोगों ने जब रेडियो जोइन किया तो उस ताइम गेयर वाली मशीने चला करती थी। और यह रिकार्ड आट पीम वाले और वो टेप चलते थी इस पूल रिकार्डर फिर होते होते गेयर वाली मशीने हटी। सेमी कंप्टराइज मशीने आ गई, कंसोल भी तोड़ा से बगल गया। फिर यह आ गया एक कंप्टर वाली सीडी पर एक अब तो टोटल कंप्टर पर चलने लगा है। आज हमको कोई कंसोल पर बठा ले तो हम फ्री एंट शायद करने में हजिटेट करें। तो उस टाइम तो वो सुबह सीखने है ट्यून मंगल ध्वनी से शुरू होता था। तीन सबाएं होती है, सुबह, दुपह, शाम, रात पाली है ना। और चुनाओ जब होता था तो वोट काउंटिंग तीन दिन, चार दिन, टांस्मिशन चलता था। तो यूं होता था रेडियो का तो उस टाइम उसमें फिल्मी गीत, फर्माइची गीत और ऐसी चितरपट टाइप के जैसे वो होते हैं। गाने लगतार बजेंगे आदे गंटे तक, किया तब होता था। ड्रामे होती थे, संगीत, आर्द शास्तिजी, शास्तिजी, फोक, यह सब होता था। और लोकल लिलिक्ट में जो बगेली है तो चौपाल वहां चदरपूर बुदेल कंडी है तो गराम सब है। जहार अंचल में लोकल एक पैंतालीस मिनट का स्लाट होता था। यह प्रोगाम होगा करते थे। हमें सब किया, एनाउसिमेंट भी किया और लोकल लेंगवेज की प्रोगाम भी किया, ड्रामे भी किया। गीतमाला प्रोग्राम के जरिये सुनी गई अमीन सयानी की आवाज बहनों और भाईयों आम लोगों को आज भी गुदगुदाती है। करीब 46 वर्ष तक रेडियो सेलोन के जरिये सयानी की प्रस्तुती और बाद में विविद भारती पर इसके प्रसारन को लोग आज भी आद करते हैं। को लोग सुनते थे मुझे तफाक से मिलने का मौका मिला हैं। मगर देखने का मौका मिल जाये तो तसवर नहीं होता कि आद्मी कैसा होगा। और एक भारी सी आवास, बेस वाली आवास, और पता लगा उस सामने मिल जाए, तो अरे, इसकी आवास ऐसे कैसे हो सकती है, अभी एक इंटर्वी सुन राद था मैं आपके ही उसमें, सुबह एक महतरमा को देखने के लिए लोग सुबह च्छे बेजी की डूटी थी तो लोग और उनको देखने का वो रहता था, तो कितना बड़ा दौर था और आज भी दौर कम नहीं हुआ है, मगर वो दौर कभी नहीं भूल सकते, शारजहा कब चल रहा था, और एक डेढ़ का दरमयान वक्त था, और इंडिया पाकिस्तान का मैं चल रहा था, अचानक इंग्लिश म खायब हो गई, मुजिक बजने लगा, अचानक उसमें एक एंग्लिश बिले अंग्रिजी आती नहीं थी, इंग्लिश में खबर आई, कि इंद्रा गांती को गोली मारती गई, शायद मुझे अच्छे से याद है, मैंने दादा को बता, दादा को आँकों मैं आखसू आ गय मुझे रहे करना बाहई जज्जाएगे और मजदूरों के पास चले जाएये, कि मजदूर लेबर कहूं भी काम कर रहा होगा, उसका रेडियो मॉबाइल में भी वह मीजिक डाउनलोड किया हुए, गाना सुन रहा है, रेडियो लगा हुआ हे वह काम कर रहा है, ठक ठक कर र रेडियो क्रेज है और रहेगा जब तक रेडियो है कोई नई टेक्नोलोजी आ गई तो बहुत अलग है अभी भी लोग रेडियो सुनते हैं मॉबाइल पे सुनते हैं क्योंकि दिको एक चीज है रेडियो रूफ की चीज है ठीक है आप इसे रेडियो ड्रामा है फिल्म है और टेलिविजन ड्रामा है रेडियो ड्रामा में उसने का यहां बगिया कितनी अच्छी तो सुनने वाले ने अपनी हिसाब से कलपना कर ली जो जो फूर पसंद करता है वो उसको दिक है जिस स्टाइल की बग्याओ पसंद करता वैसी महसूस कर ली उसने उनका कितनी अच्छी खुश्बू है तो उसने भी सूंग लिया उसकी जो कल्पना उसकी हिसाब से उसको महग गया टेली विजन है फिल्म की लड़की का चेहरा या उसके कपड़े उसको पसंद नहीं आए रेडियो की लड़की उतनी ही खुबसूरत होगी जितनी वो कल्पना उसकी कहेगी कि इतनी सुन्दर है यह रूख अनाटक है आत्मा जूड जाती है उससे जाके तो रेडियो का चैलं कम हो गया है अब क्रेज तो है किसी को आप बोला के देखो हमको बोलाये तुम ने कम यहां रिकार्टिंग करेंगे हम आई की नहीं आए यह तो यूटूब का चैनल है है ना तो क्रेज तो है ऐसे रेडियो का रेडियो बहुत बड़ा माद्द्याम है संपरेशन का बहुत कमेंट्री सुनते थे लोग दिन दिन भर किर्केट की तीन बजे राट उठके हांकी की उसमें कुछ नहीं दिता है वो बॉल लेके जा रहा हूँ जा रहा हूँ उसने फास दे दिया उस सब कल्पना उठके आखों में चला होता था गेम तो यह हमको जीवन्त बनाता है हमारी म पनी बनाई चीज़ें है जरूरी ठोड़ी कि वह अमता बच्चन दिखना है अमता बच्चन हो और वार्टी भीचल से आ सकता है मैं रेडियो में जाने बहुत करोगे आवाज की नकल करोगे ना कंटेंस तो नहीं बदे सकते हैं आईए सुनते हैं रेडियो से जुड़े यादें ही तो यादें हैं और सब अच्ची हैं कोई बुरी याद नहीं है आएक पहला अन्भो मुझे जो पताने लग तनुजा दीदी थी तनुजा मित्रा एनाउंसर सीने राउंसर बहुत सम्मानी है हम लोगों के लिए और मेरी पहली ड्यूटी युगवानी के पास लेकिन मैं नहीं समझा पांच मिनट पहले मैंने प्रोगाम खतम कर दिया अब पांच तीस मिनट के लिवानी पचीस मिनट में खतम हो गई तो दीदी ने उसमें अपनी रिपोर्ट दी किया तो नर्वस था या ओवर कान्फिटेंस में था तो मेरे साथ दोनों चीज़े थी ओर कान्फिटेंस भी था और नर्वस थी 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 फिर वो गल्ती दोबारा तो फुर्णी कपी तो मैं क्या करता था जैसे अनॉसमेंट डूटी में हूं तो फेडर देना है अब एफ वान एफ टू एफ टी पोर कौन सा बजाना उसके नीचे कागज की चित लगा देता तो एक नए प्रोग्राम एक सेक्यूटीब आये है वो अंदर आये उन्होंने का आप भी ये चित लगा के अनॉसमेंट करते हैं इतने दिनों के बाद तो मैंने का रुकिया एक मेंट में आँख बंद करी माइक रखा गोद में और पाउं से वेडर आपरेट करके सारा किया मैंने का ऐसा कर लेते हैं कानफिडेंस इतना लेकिन बुरा क्या आप से बात कर रहा हूं गलत फेडर देती हूं तो और दूसरा मुझे बहुत बड़ा रिवार्ड मिला काश्वानी में जो एलेक्शन ब्रोड़कास्ट होता था उसमेरी इडूटी रखती तो सो जाने का ख दीदी कोई थी हैं आकाश्वानी दीवा में उनको आने में दोड़ा डिले हो गया अब सोच सकते हो रात बार डूटी में रहा उच्छे बचे तो मैं कुछ बोल गया तो उतनी टाइम तो बाद में डाटा हूं उनका हम लोग बच्चे वाले ही श्कूल बेचके आया बच् समय लेगा वह शायनाज थी शायनाज अखते जी शायनाज के साथ भी तो बड़े इतिफाक रहे लेकिन वह जब सुबह आया करें छे बचे तो मुझसे कहा है गनवार तुम्हारे पोगाम को गोविंग ओवर में दूदूंग घरमस में चाही पी कि तुम गार चले जाना मे चाही पी पहले ऐसा था का समय बहुत अच्छा था है और बहुत यादे हैं ट्रामों की भी बहुत यादे हैं लेकिन उन अच्छी यादों से जुड़े बहुत सारे अच्छे लोग अब नहीं हैं तो गाला भार आता है से हम लोग के हारिकेशन खतरी अंकल थे हो सीनियर वह आया है उनके बैक पर टूट पड़े हम लोग मीठा मसाला तमग वाला मसाला सारे मसाले बना किला थे तो और रिकार्डिंग्स होती थी बिलकुल हैली और जॉली एक माहल होता था एक फेमिली थी बाद में फिर आसकरन सर्मा जी आये तो उन्हान का ये प्रोडूसर क्य क्या करते हैं तीन दिन रिहरसल कराते हैं कंटीनुएशन में रिकार्डिंग कराते हैं दियाराल प्रोडिशनल को का टाइम बेस्ट कर रहे हो आटिस आया उसका पार्ट रिकार्ड करो पी दूसरा आएगा उसका कर लेना तो मिक्सिंग करो आप उसमें आप प्रोडुक्श सकते हैं आप लोग तो फिर वहां से प्रोटक्शन का इस्टाइल ही बदला सब बदला ऐसा हो गया और मैं एक बार इलहाबाद गया तो पान खाता था मैं पान की दुकान में खड़ा हुआ तो वो नहीं नहीं हमर थी बड़ा पूरे बेस में और आवाज का वो टूटे मैंने पान लेका वन उसे का भाई एक पान लगाना उसने छूटे का आप रीव से आए क्या मैंने का हाँ मेरा नाम लिया उसने ये नाम है आपका क्या मैंने का हाँ बाराए 걸 i8 उपहर की सबस्व किए उटने लगी और फिर रहा उसर पी आवाज आईया आकाश मारने करी करी में मुझे तो इतना बड़ा ही नाम आज तक मिलाने को वही सबसे बड़ा ही नाम था तो उसने कागज परफॉर्माइश लिख की दी, यह पांच नाम हैं मेरे मेरे दोस्तों के आप बोल दिया करिये, उसके लिए इतनी बड़ी बात थी, बड़े आदमी भी रेडियो ही सुनते सेट अलग अलग होते हैं सबके घरों में, पहले तो एरियल वाला वो सेट चलता है, बड़ा वाला मर्फी का भूश का है ना फिर दिये दे ट्रांजिस्टर ता आगे ट्रांजिस्टर चलने हैं तो सुनते थे सभी, इसलिए सुनते थे कि हम लोगों के साथ रेडियो के पर लोग था, शारजा कब चल रहा था और एक डियर्ड का दर्मयान वक्त था और इंडिया पाकिस्तान का मैं चल रहा था, अचानक इंग्लिश में कमेंटरी आती थी, कमेंटरी आना बंद हो गई, यो म्यूजिक चलने लगा, मैं गाओं में रहता था, समझ में नहीं आया बह गांती को गोली मारती गई, शायद मुझे अच्छे से याद है, मैंने अब दादा को बताया, दादा को आँकों में आखसु आ गए, तो जूट बोल रहा है, मैंने का मैंने रेडियो में सुना है, तब दादा तयार हुए और कॉंग्रेसी थे तो आय रीवा लोगों से मिल तो हम लोग रेडियो से जीते थे, आज भी आप किसानों के पास चले जाएए तो दूर और मजदूरों के पास चले जाएए, जो मजदूर लेबर कहीं भी काम कर रहा होगा, उसका रेडियो मोबाइल में भी वो म्यूजिक डाउनलोड किये हुए, गाना सुन रहा है, देश की धरती, सीना, उगले, उगले, हीरा, मोती, इस तरह का दौर था, और ये दौर कभी नहीं खतम हो सकता, हाँ, मगर वो दौर दौर था, जो लोगों को पहचान देता था, रेडियो को लोग माध्धम बनाते थे, मैंने बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लड़किय हो गए, तो रेडियो को बेस बनाया उन्होंने, इसी तरह से हम लोग ठीटर करते थे, ठीटर को भी एक अच्छा वो माना आ जाता था प्लेटफॉर्म, कि बोडलनेस आती है, कहीं हम लोग बैंक में जाते थे, तो हम लोग टिकेट बेशते थे अपने नाटक के, कि सर हमार कल शो है, पांच रुबै का टिकेट ले लिजे, तो वो लोग आते थे मिलने, और हमें क्या मिलता था, चंद तालिया मिलती थी, और कुछ नहीं मिलता था, और अखबार में छोटी सी एक कटिंग होती थी, सिंगल कॉलम की, जिसमें नाम लिखा होता था, कि इन्होंने सराह जिम में समा होता है